चलिए। ठीक है। कहता है क्या बिल्डर है जो कि एक अप्रैल 2000 में द फॉलोइंग एक्सपेंडिचर कर दिया उसने और contract लिया उसने कितने का? चार लाख का। मटेरियल कर दिया उसने खर्चा। सर मटेरियल कर दिया तो लिख देते हैं। इधर आएगा टू मटेरियल। कितने का? पचास हज़ार। प्लांट फॉर contract बीस हज़ार। तो टू प्लांट बीस हज़ार। इसके बाद आगे कहता है wages seventy one thousand to wages seventy one thousand. Other expense कोई बात नहीं, हमें क्या लेना देना? दस हज़ार। कहता है कैश रिसीव ऑन अकाउंट इकतीस मार्च दो हज़ार, एक लाख चौवालीस हज़ार। तो कैश रिसीव तो आता ही नहीं यहाँ पे। ठीक है, वर्क सर्टिफाइड आएगा एक अस्सी, तो डब्ल्यू आई पी और वर्क सर्टिफाइड एक अस्सी। वर्क नॉट सर्टिफाइड होगा तो ठीक, नहीं होगा तो कोई बात नहीं। कहता है plant and materials charge contract, कहता है प्लांट विच कॉस्ट चार हजार, मटीरियल विच कॉस्ट तीन हजार, लॉस। कहता है भैया प्लांट का भी नुकसान हुआ और किसका नुकसान हुआ हमारा? मटीरियल का भी नुकसान हुआ। तो मटीरियल नुकसान होगा तो इधर आएगा, याद होगा। मटीरियल कितने का नुकसान? तीन हजार का। अभी हम इसको बाद में देख लेंगे, लिख लेते हैं अभी, ठीक है। मैं सर्कल लगा देता हूं इस पे। पर लॉस इकतीस मार्च को, इकतीस मार्च दो हजार ये साल है। प्लांट विच कॉस्ट तीन हजार रिटर्न टू स्टोर, और हमने तीन हजार का रिटर्न कर दिया स्टोर में प्लांट को। The cost of work done done uncertified पंद्रह सौ रुपए, और अभी तक पंद्रह सौ का काम कंप्लीट ही नहीं हो पाया है। और कहता है मटेरियल कॉस्टिंग पच्चीस सौ इन हैंड, यानी सर क्लोजिंग। क्या कहता है ये? क्लोजिंग। क्लोजिंग का मतलब सर, क्लोजिंग का मतलब मटीरियल कितने का? पंद्रह सौ का, नहीं पच्चीस सौ का। कितने का? पच्चीस सौ का।
आगे कहता है charge 15 percent depreciation plant, take profit and loss two third. अब सवाल खुद ही कह रहा है कि आप टू थर्ड लीजिए प्रॉफिट एंड लॉस में, तो आपका सारा रूल बेकार। अब रूल नहीं लगाना, अगर क्वेश्चन कह देता है कि प्रॉफिट में इतना कंसीडर करना है तो वही लेना है, अब जो मर्जी बन जाए वो। The receive the profit receive, आप टू थर्ड मानिएगा, प्रिपेयर contract account और ये सारी एक्सेट्रा जो बातें थी इन्होंने को बोलना, उन्होंने बोल दिया। अब बात करते हैं सर सबसे पहले जो लॉस हुआ मटेरियल, कितने का लॉस हुआ? तीन हजार। सर इधर मटेरियल लिखते हैं, नुकसान कोई भी हो इधर आ जाएगा। अब प्लांट की बात करते हैं, प्लांट इधर है, रिटर्न होगा तो इधर चला जाएगा। प्लांट रिटर्न, प्लांट रिटर्न कितने का रिटर्न हुआ प्लांट हमारा? प्लांट रिटर्न हुआ हमारा, कहता है द प्लांट कॉस्ट चार हजार, मटेरियल कॉस्ट तीन हजार, लॉस। और आगे कहता है plant which cost three thousand was return to store, तो कितने का हुआ? और चार हजार का हमारा नुकसान भी हो गया। तो आप ध्यान दीजिए स्टार्टिंग में, अगर आप ध्यान दें, स्टार्टिंग में आपका प्लांट, स्टार्टिंग में आपका प्लांट कितने का था सर? स्टार्टिंग में प्लांट था बीस हजार का। बीस हजार में से नुकसान हो गया कितने का? तीन हजार का, चार हजार का तो आपका नुकसान ही हो गया, तो बचे कितने? सोलह हजार। और माइनस कर दें, रिटर्न कर दिया आपने, रिटर्न कितने किए तो बचा कितना? तेरह हजार। डेप्रीशिएशन कहता है पंद्रह परसेंट। तो अब सवाल ये उठता है कि सर डेप्रीशिएशन पंद्रह परसेंट किस पे लगाएंगे, हम किस पे डेप्रीशिएशन पंद्रह परसेंट चार्ज करेंगे? तो मुद्दे की बात है, जितना प्लांट हमने यूज किया है उसी पे चार्ज करेंगे। अब यहाँ पे जो रिटर्न किया है ना, ये नहीं बताया कि साल के शुरू में रिटर्न किया कि साल के एंड में। अगर साल के शुरू में रिटर्न कर दिया है तो डेप्रीशिएशन लगना चाहिए सोलह पे, अगर साल के एंड में जाके रिटर्न किया है हमने तो डेप्रीशिएशन लगना चाहिए पूरे बीस के ऊपर, क्योंकि हमने यूज तो कर ही लिया। अब हम यहाँ अजम्पशन ले रहे हैं कि सब कुछ रिटर्न करने के बाद, क्योंकि प्लान लॉस हो गया तो इस पे तो डेप्रीशिएशन लग के जीरो ही हो गया, सब कुछ करने के बाद हम इस पे डेप्रीशिएशन चार्ज करेंगे, हमारा अजम्पशन है। तो लेस कर देते हैं सर डेप्रीशिएशन, और डेप्रीशिएशन पंद्रह परसेंट, इस पे पंद्रह परसेंट निकालेंगे तो क्या आएगा? तेरह हज़ार पे पंद्रह परसेंट, उन्नीस पचास, उन्नीस पचास, और माइनस कर देंगे। ये अजम्पशन है हमारा एक हज़ार पचास, तो हमारा प्लांट आएगा ग्यारह जीरो फाइव जीरो, और जो हमारा लॉस हुआ है यहाँ आ जाएगा प्लांट जो हमारा लॉस हुआ है चार हज़ार का, वो इधर आ गया, ठीक है। आप अल्टीमेटली चेक करोगे ना तो हमें सिर्फ यहाँ पे डेप्रीशिएशन दिखाना चाहिए, बिल्कुल। तो बीस हज़ार माइनस में तीन हज़ार माइनस में चार हज़ार और माइनस में ग्यारह ज़ीरो फाइव, तो आपको मिलेगा, मैंने ज़्यादा कर दिया, प्लस ग्यारह ज़ीरो माइनस में ग्यारह ज़ीरो पचास, तो आपको दिखेगा उन्नीस पचास ही इस अकाउंट के अंदर क्या हो रहा है, हमारा रिफ्लेक्ट हो रहा है। आप उसको चेक कर सकते हैं। सर रिकॉर्डेड क्लास वीडियोस का नंबरिंग सीरियल वाइज अच्छे से किया, कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है आज मैं कर दूंगा इसको भी, इसको भी कर देंगे। प्लांट के दिया का कहना है सर बोला है प्लांट रिटर्न ऑन इकतीस मार्च दो हज़ार, क्या प्लांट बोला है? कब रिटर्न किया है इसने? एक अप्रैल दो हज़ार।
इकतीस मार्च स्टार्टिंग
एक बार किताब में इसकी डेट देखिए, शायद कोई एरर ना हो प्रिंटिंग में। एक बार दिखाइए मुझे किताब, हो सकता है इसमें एरर हो क्योंकि इकतीस मार्च तो पिछला साल है। अच्छा दो हज़ार दस है, है ना, ग्यारह है ना वो, एक बार देख लेते हैं। इसमें सोलह, सर प्लांट प्लांट प्लांट, इसमें सोलह है और यहाँ भी सोलह। दूसरी बुक दिखाइए किसमें क्या है, मेरे को डेट गड़बड़ लग रही है यहाँ पे। बिल्कुल इकतीस मार्च दो हज़ार ग्यारह, ये लीजिए। यहाँ पे डेट ना ये एक होगा, अब ठीक हो जाएगा, क्योंकि देखो हम अप्रैल में कर रहे हैं काम, और अगर हम दो हज़ार लिखे ना है इकतीस मार्च, तो इट मीन्स रिटर्न पिछले साल हुआ है, ठीक है ना, पिछले साल हो गया, इसलिए थोड़ा डेट का कंफ्यूजन है। प्रोग्राम वाली बुक में भी गलत है, ऑनर्स वाले में मैंने चेक किया उसमें डेट ठीक कर रखा है, तो उसकी चिंता मत करो, ठीक है दिया, हाँ हाँ ठीक है, बताइए अब क्लियर हो गया?
मेरे में सत्रह
वो थोड़ा सा डेट का गड़बड़ी था।
मैं एक काम और भी, जितने बच्चे लाइव है ना कंफ्यूज नहीं होना, जो मटेरियल वाली क्लास है, बहुत बच्चे बोल रहे हैं सर कैसे पढ़े नहीं पढ़े, मटेरियल वाली क्लास डिलीट कर दूंगा क्योंकि उसे मुझे दोबारा ही रिकॉर्ड करना है, दोबारा ही लाइव क्लास होगी तो उसे हटा दूंगा, कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना। चले, हाँ
क्योंकि अब एंड हुआ है।
वो लॉस है, रिटर्न थोड़ी है वो, रिटर्न तो तीन हज़ार है ना, तो रिटर्न का डेट कहाँ दे रखा है? प्लांट विच तीस तीन तीन हज़ार रुपये रिटर्न, ये थोड़ी बताया कब है। एक बार किताब दिखाओ, यहाँ कुछ मिसप्रिंट है, ऑनर्स वाली बुक दिखाना, क्या लिखा है एक्चुअल। कहता है कैश रिसीव इकतीस मार्च 2011, यहाँ पे भी 2000 ही लिख रखा है, गलत हो गया, और 2010 ठीक है। द वर्क सर्टिफाइड दिस और दिस, और कहता है on the plant material charge contract cost चार हज़ार, मटीरियल कॉस्ट तीन हज़ार, लॉस इकतीस मार्च दो हज़ार प्लांट वर्क कॉस्ट तीन हज़ार वर रिटर्न टू स्टोर, हमने रिटर्न कर दिया स्टोर को, कॉस्ट डन सर्टिफाइड, ठीक है। चलिए इसके अंदर ना आप मान के चलिए इकतीस मार्च कब किया हमने, दो हज़ार एक को, यानी साल को एंड होने के बाद रिटर्न किया है। तो इस नहीं, इस पे क्यों लगेगा? नहीं, अगर देखो देखो बच्चे कह रहे हैं कि सर फिर तो सोलह पे लगना चाहिए, इस्तेमाल हुआ, डेफिनेटली सोलह पे लगना चाहिए, फिर सोलह के बाद माइनस तीन थोड़ी कर सकते हैं, तीन ना ये टोटल कॉस्ट है, तीन क्या है कॉस्ट। आप ऐसे समझिए, देखिए सोलह का बचा, सोलह में से तीन अलग हो गया जिसको पूरे साल इस्तेमाल किए, और तेरह अलग हो गया जिसको कितना इस्तेमाल किया हमने, पूरे साल इस्तेमाल किया। ये तीन वाला क्या हो गया सर, रिटर्न हो गया, और ये क्या हुआ, तो अब इस तीन वाले पे अलग से डेप लगा दीजिए जो कि तीन सौ बनता है, तो कितना दिखा दीजिए रिटर्न, सत्ताईस सौ रिटर्न दिखा दीजिए, डेप वो दिखा दीजिए, तो बात वहीं आ जाएगी। तो इसमें कंफ्यूजन ना हो, सही कर रखा है वो, ठीक है। अब फटाफट से सरप्लस निकाल लेते हैं। सरप्लस बताइए, सरप्लस कितना आएगा, एक अस्सी प्लस पंद्रह सौ, एटी वन फाइव हंड्रेड प्लस तीन हज़ार प्लस तीन हज़ार प्लस चार हज़ार प्लस पच्चीस सौ plus double one zero five zero, ये आ गया two zero five zero five zero, two zero five zero five zero surplus.
सरप्लस माइनस पचास हज़ार, माइनस बीस हज़ार, माइनस इकहत्तर हज़ार, माइनस दस हज़ार। ये आ गया फोर। आप आंसर चेक करिए, कहीं टोटल तो गलत नहीं है, चेक करिए। हाँ नहीं नहीं, वो पहले ये बताइए कितना है। ये सही, ये कितना, ये भी चौवन,
चौवन पाँच सौ चौवन पाँच सौ
टोटल देख लो एक बार, इसका टोटल कर लो आप बस।
इसकी वजह से लगा
मैंने यहाँ ये टोटल गलत है, कैसे बोल रहे हो सही है? अच्छा यहाँ पे एक भी तो है, नहीं एक अस्सी है ये,
ठीक है।
पचास हज़ार, बीस हज़ार, इकहत्तर हज़ार, दस हज़ार, और कुछ तो रह तो नहीं गया? दिखाइए एक बार किताब, क्या रह गया, और कुछ रह तो नहीं गया? अच्छा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो डेप्रीसिएशन का ही आ रहा था जो रिटर्न किया ना इसको चार सौ पचास, ठीक है, ये डेप्रीसिएशन का ही था, ये डेट ने सारा गड़बड़ कर दिया ऊपर नीचे करके। अब देखिए जो मैं बता रहा था मैं मिटा दूँगा अभी करके, ठीक है। हमारे पास टोटल सोलह हज़ार का प्लांट है, सोलह में से तीन हज़ार के रिटर्न करें पूरा यूज़ करके, और बाकी मेरा तेरह हज़ार रुपये का जो हमने यूज़ किया। तो सर इसको जब रिटर्न किया तो एक्चुअल में रिटर्न तीन हज़ार नहीं हुआ होगा, इस पर डेप्रीशिएशन माइनस हो गया होगा, जो कि कितने परसेंट के हिसाब से होगा, पंद्रह, चार सौ पचास का माइनस हुआ होगा, जो कि तीन हज़ार पंद्रह परसेंट पच्चीस सौ, पच्चीस सौ पचास का रहा होगा। तो यहाँ पे जो प्लांट रिटर्न होगा वो तीन हज़ार माइनस में चार सौ पचास, दैट इज़ पच्चीस सौ पचास। अब सब कुछ ठीक ठाक है, ठीक है।
दो लाख चालीस
दो लाख चार हज़ार छः सौ, दो लाख चार हज़ार छः सौ, दो लाख चार हज़ार छः सौ, और ये आ गया हमारा तिरपन छः सौ। देखिए मैंने कुछ बीच में चेंजेस किया है और इसके ऊपर फिर लग जाएगा डेप, जो कि हमने निकाल लिया था यहाँ पे अलग से ही। बताइए कोई दिक्कत है सर? सत्ताईस सौ प्लांट रिटर्न में सत्ताईस सौ सर, हाँ वो ना दस नहीं पंद्रह परसेंट है विष्णु, जो मैंने ठीक कर दिया है, ठीक है। चलिए बाय सरप्लस, बाय सरप्लस तिरपन हजार। अब यहाँ पे क्या आएगा, टू सी पी एल और टू डब्ल्यू I P reserve. अब देखते हैं सर कौन सा रूल लग रहा है। हाँ अब तो कुछ देखो, क्योंकि इसने टू बाई थ्री बोल दिया है, कोई रूल नहीं लगना, जितना भी प्रॉफिट आया टू बाई थ्री कर देंगे इसका, ठीक है ना। रूल कब चेक करते हैं, जब नहीं देता, समझ रहे हो। तो कितना है ये तिरपन छः सौ इंटू में टू डिवाइडेड बाई थ्री, यानी आ गया पैंतीस सात सौ, पैंतीस सात सौ चौंतीस कर लो, तैंतीस कर लो, पैंतीस सात सौ चौंतीस माइनस तिरपन छः सौ, ये आ गया हमारा सत्रह, यही है, चेक करिए रिजर्व क्या आ रहा है, माइनस गलत कर दिया। ये क्या है सीपीएल, सीपीएल एक मिनट रुकिए, नहीं रूल नहीं लगाया। देखो अब सरप्लस सीपीएल, इधर देखिए CPL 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 is equal to, आपको लगाना टू बाई थ्री है, तो सरप्लस कितना है इसका टू बाई थ्री। अब ध्यान रखिए जो मैंने करा था वो गलत नहीं था, ठीक था। हमें हमेशा प्रॉफिट ना contract में कैश बेसिस पे मानना होता है, जितना कैश मिलेगा उसी बेसिस पे, क्योंकि होता ऐसा है नॉर्मली, अगर मैंने पाँच लाख का काम किया है, मान लो मुझे साढ़े चार लाख ही दिया, तो पचास कैश रख लिए, आज मैं काम से मना कर दूं तो मेरे को तो साढ़े चार ही मिलेगा ना कैश बेसिस पे। तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, रेशो बना देते हैं कि कैश रिसीव कितना है। जैसे कि सवाल में कैश रिसीव दे रखा है, कितना दे रखा है, एक लाख चौवालीस हजार, अभी आपको समझ में आएगा। और, और कितने का था वर्क सर्टिफाइड, एक लाख। अब करिए आप इसको, अब अट्ठाईस पाँच सौ और ये डब्ल्यू आई पी पच्चीस हजार तेरह तेरह। अभी मैं इसको और समझाऊँगा आपको, आप पिछले सवाल में आना पड़ेगा थोड़ा। यहाँ क्या कह रहा था कि जितना भी काम करेंगे 20% रख लेंगे। सर 20% रखने का मतलब है कि आपको 80% ही प्रॉफिट मान के चलना है, 20% का क्या भरोसा मिले या फिर। अब ध्यान दीजिए, हमने ये वाला फॉर्मूला लगाया, इसी के साथ में फॉर्मूला लगा रहे हैं। फॉर्मूला क्या लगा रहे हैं, अब इस वाले पार्ट को सॉल्व कर रही है, इस वाले पार्ट को अगर आप सॉल्व करेंगे तो दैट इज 80%। अगर मैं फॉर्मूला लगाऊँ टू बाई थ्री इंटू में वन थर्टी फाइव और इसका मैं कर दूँ सभी को निकालने के बाद इंटू में 80%, ठीक है। अब सॉल्व करेंगे तो अगेन आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 72। क्या आएगा आंसर? 72। मतलब आप cash receive divided by work certified का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आपको जितने परसेंट कैश मिला है, परसेंट जितना कैश मिला है उतना ही परसेंट आपको एक्चुअल प्रॉफिट का कंसीडर करना है। क्योंकि आपको जब कैश मिला ही नहीं तो हो सकता है वो पैसा आपको जीवन भर ना मिले तो वो तो डूब जाएगा, ठीक है। यानी एक्चुअल में देखा जाए तो आपका प्रॉफिट तो ये था, लेकिन कैश 20% मिला नहीं तो हमने 80% इसका डाला यहाँ पे उठा के, ठीक है। सेम यहाँ पे यही कहानी है जो हम इस फॉर्मूले में अप्लाई कर रहे हैं ना, अप्लाई कर रहे हैं ना ये, तो ये हमारा क्या बताता है, ये बताता है हमारा कैश रिसीव का परसेंटेज। तो यानी ये तो हमारा प्रॉफिट है, एग्री, और इसके अंदर हमने फॉर्मूला लगा दिया तो क्या हो गया, कैश रिसीव। कई बार एग्जामिनर बोल सकता है कि आप प्रॉफिट निकालिए, सरप्लस निकालिए, आपका विदाउट विदाउट कैश बेसिस, आप कैसे निकाल के दिखाइए विदाउट, तो उस सिचुएशन में ये वाला करना नहीं पड़ेगा। जब सवाल में कुछ नहीं बोला जाता तो हम अजम्पशन लेते हैं कि कैश बेसिस पे ही निकालेंगे। जैसे कि हमने सवाल नंबर वन को अभी स्टॉप किया हुआ है, इसके अंदर बोला था कि जितने पॉसिबिलिटी हो सकते हैं कैश बेसिस पे, बिना कैश बेसिस पे, contract बेसिस पे प्रॉफिट हर तरीके से निकाल के दिखाइए। तो जिसके पास है ना, आप देखेंगे इसमें पाँच से छह तरीके का प्रॉफिट निकाल के दिखाया हुआ है। तो इसलिए आपका वहाँ पे मैं कहूँगा कि अगर आप विदाउट कैश बेसिस पे निकालते हैं तब भी आपका गलत नहीं माना जाएगा, वो सही है। तो अभी हमने ऐसे ही कर दिया जैसे दे रखा था। अब क्या बनाना है हमें, एक बैलेंस शीट और कॉन्ट्रैक्टी भी बनाना है, एक कॉन्ट्रैक्टी। कॉन्ट्रैक्टी आप बनाओगे, बैलेंस शीट मैं बनाऊँगा, बैलेंस शीट मैं बना देता हूं। कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट बनाना आपकी जिम्मेदारी।
पहले कुछ नहीं करेंगे हम तो।
Sir balance sheet, balance sheet में पहले W I P, W I P में क्या ले sir? Work certified, work not certified. ये था हमारा एक अस्सी और ये था हमारा पंद्रह सौ, टोटल हो गया एक इक्यासी पाँच सौ। माइनस कर देंगे डब्ल्यू आई पी रिजर्व और माइनस कर देंगे कैश रिसीव। कैश रिसीव था वन फोर्टी फोर और डब्ल्यू आई पी रिजर्व था हमारा कितना, अट्ठाईस सर, अट्ठाईस तेरह, पच्चीस तेरह, तो पच्चीस जीरो थर्टीन, इसको हम सॉल्व कर देंगे, ठीक है। इसके बाद लिखेंगे मटेरियल। सर मजे की बात, अब मटेरियल कितने आएगा? मटेरियल तो एक ही आएगा, खैर देखो कितने, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ। अब प्लांट कितने आएँगे? दो प्लांट आएँगे, एक प्लांट जो हमारे पास पड़ा हुआ है यूज करते करते, यानी सर ग्यारह जीरो फाइव जीरो, ग्यारह जीरो फाइव जीरो, एक रिटर्न वाला आएगा। प्लांट एक रिटर्न जो किया था वो है तो हमारे पास ही, कितने का, पच्चीस सौ, कोई आउटस्टैंडिंग था नहीं, सरप्लस लिखना चाहते हैं तो लिख लें, जो कि निकल के आया था हमारा अट्ठाईस पाँच सौ सतासी, अट्ठाईस पाँच सौ सतासी। लो जी बैलेंस शीट तैयार, बैलेंस शीट तैयार।
मैंने लिखा नहीं दोबारा दोबारा।
ये आ गया हमारा बारह चार सौ सतासी, ठीक है। क्या कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट आपसे बन जाएगा? मैं दोनों देखो, इसके बच्चे बोल रहे हैं सर आंसर का पीडीएफ भी थोड़ा कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, आप चेक कर सकते हैं। आज ही मैंने अपलोड करवा दिया था, नहीं हुआ हो तो मैं एक बार चेक करवा लूँगा, कहीं किसी में रह ना गया हो। बाकी डेफिनेटली मैंने बना दिया है और वो ऑलरेडी अपलोड हो जाएगा इन सभी का। बताइए कोई दिक्कत इसमें? क्या कॉन्ट्रैक्टी बना पाएँगे या वो भी मैं बना दूँ? बन जाएगा कॉन्ट्रैक्टी। एंट्री क्या करेंगे सर? बैंक अकाउंट या cash account, whatever name call, और टू कॉन्ट्रैक्टी सर 144। लो जी बन गया ये। इसके बाद इसको अगली क्लास का एजेंडा रखते हैं, जब दो दो contract होगा एक साथ दो contract. अभी तो ठेकेदार एक ही contract पूछ रहा था, अब दो contract लेगा। उसके बाद हमारा एजेंडा रहेगा सर, जब एक ही बार में हम दो से तीन साल का contract करेंगे तो क्या करेंगे, और ये भी दो से तीन साल का contract है, और ये एक्सक्लेनेशन क्लॉज का होगा मेरे हिसाब से तो बिल्कुल हाँ। लास्ट सवाल यही रहता है, फिर हमारा ये चैप्टर हो जाता है समाप्त। तो कोशिश पूरी अगले अगले मतलब आज मंडे है, वेडनेसडे मेरी तरफ से चैप्टर खत्म हो जाए और कुछ सवाल आपको दे दिया जाए, और फ्राइडे तो हर हाल में चैप्टर खत्म है ये।
फ्राइडे ये चैप्टर खत्म हर हाल में हो जाएगा या फिर अगली क्लास में खत्म करेंगे, यानी डेफिनेटली नेक्स्ट वीक हम एक process account new chapter start करने वाले हैं। टेस्ट भी लेंगे। सर प्लांट रिटर्न वाला एसेट्स में क्यों आया? देखो प्लांट रिटर्न हमने किया, लेकिन अल्टीमेटली बैलेंस शीट ना एक contract का नहीं है, बैलेंस शीट ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन का है। हमने एक contract से दूसरे जगह पे भेजा है, है तो हमारे पास, इसलिए यहाँ दिखा देते हैं। अभी तक कितने चैप्टर हुआ, एक कॉस्ट शीट खत्म किया, मटेरियल करवाया, मैंने बोला भैया डिलीट कर दो उसे दिमाग से, और दूसरा ये चल रहा है, तो दूसरा ही चैप्टर हो रहे हैं। कोई बच्चे अगर लेट ज्वाइनिंग है अभी भी तो वो बिल्कुल भी चिंता ना करें। प्लांट वाली एडजस्टमेंट फिर से बतानी है, ये रहा। देखिए प्लांट वाली एडजस्टमेंट में क्या है, लॉस तो हटा ही दीजिए, इस पर डेप्रिसिएशन का कोई सवाल ही नहीं है। लॉस मैंने लिख दिया, इसमें से अब 16 में से 3 का रिटर्न हो गया, 13 बच गए, तो जो रिटर्न हुआ वो साल के एंड में हुआ, डेट बदल दिया मैंने, तो साल के एंड में डेप्रिसिएशन रिटर्न करने के बाद एक्चुअल जो रिटर्न हुआ ना, वो एक्चुअल रिटर्न कितना हुआ, ये हुआ। तो रिटर्न में मैंने यही दिखाया है देखो, और ये वाला हमारा ये था, इसके ऊपर डेप लगा के हमने देखो यहाँ पे दिखा दिया, और कुछ ऐसा बड़ा काम हमने इसमें किया नहीं है।
लॉस साल के एंड में होता था सर।
कहीं भी लॉस तो लॉस है, शुरू में हो चाहे एंड में हो,
तो वो डायरेक्ट माइनस।
अभी भी माइनस पहले भी माइनस, क्योंकि लॉस पे तो आपने यूज ही नहीं किया उसको।
नहीं नहीं पोर्शन यूज़ कर लिया।
फिर डेप लगा के करेंगे क्या, आना पूरे 4000 ही है। हालांकि मैंने यहाँ पे प्लांट और मटेरियल लिखा है, एक्चुअल लिखना चाहिए प्रॉफिट एंड लॉस, लॉस और टोटल हम 7000 करके भी लिख सकते हैं इकट्ठा ही, ठीक है, क्लियर।